Hello everyone, this is Manish, welcome back to our YouTube channel Corpus Juris. आज के इस वीडियो सेशन में जो है हम बात करने वाले हैं एक काफ़ी महत्वपूर्ण current affairs जो एग्ज़ाम के प्रोस्पेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चूँकि ये न्यूज़ जो है दो दिन पुराना है, लेकिन हम टाइम ना मिलने की वजह से हम आज कवर कर रहे हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि एक जो है India justice Report 2022 जो है अभी ये दो दिन पहले जो है जारी किया गया है। और इस पूरे वीडियोस में हम जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं, जो भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं, उन सारी चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं कि कौन जारी करने वाली संस्था है, ठीक है, और कैसे क्या होता है, इन सारी चीज़ों को देखते हैं। तो सबसे पहले जो है India justice Report जो है ये है 2022 का, यानी कि 2023 में 2022 का रिपोर्ट जारी हुआ है। अब तक जो है तीन रिपोर्ट जारी हो चुके हैं, ठीक है। तो ये चूँकि काफ़ी इम्पोर्टेंट आपके लिए हो सकता है, कोई भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसके लिए, चाहे वनडे एग्ज़ाम का कोई भी प्रिपरेशन हो या यूपीएससी, pcs वगैरह किसी का भी, ठीक है। प्री के प्रोस्पेक्टिव से तो है ही, एज वेल एज जो है आपके लिए मेंस की प्रोस्पेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जिसको बोलते हैं आईजेआर रिपोर्ट 2022। आईजेआर रिपोर्ट 2022 में क्या है कि एक चीज़ आपको ध्यान से समझना जरूरी है कि ये कौन सी संस्था है जो इसको जारी करती है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो टा, जो टाटा ट्रस्ट एक करके है, ठीक है, टाटा ट्रस्ट एक संस्था है जो आईजेआर रिपोर्ट जो है वो क्या की है, जारी की है, ठीक है। आपको क्वेश्चन में फंसा सकता है, लेकिन बिल्कुल याद रखना है कि टाटा ट्रस्ट के द्वारा जो है ये IJR report 2022 international sorry India justice report 2022 जो है जारी हो, हुआ है। इसके पहले जो है दो और रिपोर्ट जारी हुए हैं इस जस्टिस से रिलेटेड, एक 2019 में जारी हुआ है और एक 2020 में, ठीक है। तो 2000, जाहिर सी बात है कोविड के वजह से 2021 में जारी नहीं हो पाया, तो फिर जो है ये 2022 वाला वो पोर्शन जो है 2023 में जारी हुआ है। तो 2019, 20 और ये अब 2022 वाला, ठीक है। तो दो पॉइंट हमको यहाँ पे समझ लेना कि सबसे पहले तो India justice Report 2022 इस समय जारी हुआ है और एक 2019 में जारी हुआ था और एक 2020 में, यानी अब तक मिलाकर के तीन जारी हो चुके हैं। और अगर हम बात करते हैं ये जो इसकी, तो जो जारी करने वाली संस्था है वो है टाटा ट्रस्ट, ठीक है। रिपोर्ट के कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में हम विचार कर लेते हैं। आपको पता होगा कि जैसे ही जैसे करके लोगों की जनसंख्या बढ़ रही है, वैसे ही तमाम क्राइम, जो क्राइम करने के रेट्स हैं वो भी बढ़ रहे हैं। तो इन सारी चीज़ों को जो है हम नज़र डालते हैं, ठीक है। और केसेस की पेंडेंसी भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। आपको अगर आप अदालत में कभी जाएं, कोर्ट में जाएं, तो वहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि इतनी सारी केसेस जो है पेंडिंग में पड़ी हुई हैं। इसका ये रीज़न नहीं कि यहाँ पे न्यायाधीशों की कम संख्या कम है, बहुत सारे एस्पेक्ट्स हो सकते हैं। उसमें सबसे बड़ा एस्पेक्ट ये है आपका कि कहीं ना कहीं जो है जो है जो, जो judiciary सिस्टम है वो न्याय देने में थोड़ी सी रुकावट इसलिए करती है कि सही व्यक्ति को न्याय मिले। मतलब ये कहने कहने का मतलब जो सही व्यक्ति क्या है, जो जो रियल में क्राइम किया उसको जो है न्याय मिले। एक कॉन्सेप्ट ये है कि वो कहते हैं ना कि जो है सौ अपराधी छूट जाए भले ही, लेकिन एक जो है निर्दोष को सजा नहीं मिलनी चाहिए। ये प्रिंसिपल एडॉप्ट जो है हमारी judiciary सिस्टम करती है तो कहीं ना कहीं जो है इसका जो है आस्पेक्ट जो है आपको देखने के लिए यहाँ पे मिलता है। I hope ये चीज़ें आपको समझ में आ रहा होगा। उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ पे तो अधीनस्थ अदालतें हैं। सबसे पहले तो आपको पता होगा कि सबसे एपेक्स कोर्ट हमारी जो है सुप्रीम कोर्ट है, उसके बाद जो उन हाई कोर्ट है, उसके बाद जो सबऑर्डिनेट कोर्ट जो आती हैं। तो अगर देखा जाए सबऑर्डिनेट जो कोर्ट है उनमें चौबीस हजार छह सौ इकतीस न्यायाधीशों की संख्या जो है स्वीकृति संख्या है, जिसकी तुलना में जो अगर कार्य करने वाली जो उनकी संख्या है लगभग उन्नीस हजार दो सौ अट्ठासी न्यायाधीश जो है इस समय प्रेजेंट टाइम में वर्क कर रहे हैं, ठीक है। अब ये इस समय ये रिपोर्ट के हिसाब से कर्नाटका जो है सबसे टॉप पे रहा है, यानी कि काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस जो कर्नाटका को देखने के लिए मिला है। हम कुछ जो है इंपॉर्टेंट स्टेट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, उनके रैंकिंग के बारे में डिस्कस करेंगे। कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके जरूर बताएँ कि आप कौन से स्टेट से हैं और आपकी रैंकिंग क्या है, ठीक है। और अगर हम बात करें कि यहाँ पे कुछ जैसे कि अगर पूर्वोत्तर राज्यों की बात करते हैं तो वहाँ पे जो है सबसे कम औसत जो पेंडेंसी की संख्या है उच्च न्यायालयों में, अगर उच्च न्यायालयों में सबसे औसत पेंडेंसी, पेंडेंसी का मतलब होता है रुकावट जो है त्रिपुरा में एक वर्ष में है, सिक्किम में 1.9 वर्ष और मेघालय में 2.1 वर्ष ईयर का ये पेंडेंसी देखने के लिए मिलता है, ठीक है। और एक होता है सीसीआर। सीसीआर का मतलब case clear, case clearance report. Case case clearance report का मतलब ये है कि जैसे मान लो कि अगर कोई केस दर्ज होता है, ठीक है, तो कितना जल्दी जो उसको क्लियरेंस मिल जाए, क्लियरेंस का मतलब कितना जल्दी जो उसको जो है सॉल्व कर दिया जाता है, निपटा दिया जाता है ऐसे मामलों के लिए। और ऐसे मुद्दे को देखने के लिए जो है हमारे, ताकि जल्दी से जल्दी न्याय व्यवस्था सही तरीके से मिले और जल्द से जल्द जो है ठीक से चले, इसके लिए भी अलग-अलग से जो है फास्ट ट्रायल कोर्ट की व्यवस्था की गई है। और उसके बाद जो है आर्बिट्रेशन कोर्ट की भी व्यवस्था की गई है ताकि कुछ ऐसे मामले हों जो सुलझा दिए जाते हों आर्बिट्रेटर के माध्यम से, तो उसके लिए भी आर्बिट्रे आर्बिट्रेशन कोर्ट की भी व्यवस्था की गई, इन सभी चीज़ों को देखते हुए, ठीक है। तो सीसीआर अगर केस जो है हम बोलते क्लियरेंस रिपोर्ट की बात करें तो जो है अगर देखा जाए तो काफ़ी उसकी जो संख्या है उसके मामलों में जो है कमी दर्ज की गई है। ओवरऑल रैंकिंग की अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा टॉप पे रहा है कर्नाटका, ठीक है। उसके बाद अगर बात करें उसकी जो है अगर टेन आउट ऑफ अगर आप उसको देना चाहते हैं रैंकिंग के हिसाब से तो 6.38 जो है कर्नाटका जो है टॉप पे रहा है। अब ये सोचोगे कि इतना टेन में से सिक्स पॉइंट, तो ये ये जो है कैसे आप अगर यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो, अगर एग्जाम आप देखेंगे टॉपर का 50 प्लस रहता है, 60 प्लस, 60, 61, 62, 65 तक ही टॉपर रेट चला जाता है, तो उतने जो है टॉप पे हैं, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पे है कि जो है कर्नाटका जो है उन सभी में से ten out of six point three eight जो है इसका हाईएस्ट रैंकिंग है, तो उसमें कर्नाटका टॉप पे रहा है। उसके बाद तमिलनाडु है जो दूसरे नंबर पे 6.11, तेलंगाना, फिर गुजरात, आंध्र प्रदेश, केरला, उसके बाद झारखंड, मध्य प्रदेश। अगर आप ओवरव्यू अगर पूरा देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो साउथ इंडिया की जो ये जस्टिस डिलीवरी डिलीवरी सिस्टम है, यानी जितनी तेजी से जस्टिस को डिले जो है डिलीवरी किया जाता है, मतलब आई मीन कि जितनी फास्ट ट्रैक जो है इसका न्याय की व्यवस्था है, तो नॉर्थ इंडिया में उससे काफ़ी कमी दर्ज की गई है अगर यहाँ पे देखा जाए तो। उसके बाद यहाँ पे अगर पूर्वोत्तर राज्यों की बात करते हैं, सात छोटे राज्यों में, इसमें सिक्किम जो है सूची में सबसे पहले, अरुणाचल प्रदेश दूसरे और गोवा सबसे नीचे यानी कि सातवें स्थान पे, यानी कि एक करोड़ से कम आबादी वाले क्षेत्रों की बात करते हैं, यानी कि पूर्वी राज्यों में अगर आपसे क्वेश्चन बनता है तो सिक्किम पहले, अरुणाचल प्रदेश दूसरे स्थान पे, और अगर सातवें सबसे आखिरी पायदान पे अगर बात करते हैं तो गोवा जो है सबसे आखिरी पायदान पे है। आई होप ये चीजें आपको समझ में आएगा। सिक्किम की अगर टेन आउट ऑफ अगर रैंकिंग की बात करते हैं फाइव पॉइंट जीरो वन और अरुणाचल प्रदेश का फोर पॉइंट टू एट है और गोवा का जो है थ्री पॉइंट सबसे आखिरी में, यानी कि केवल पूर्वोत्तर राज्य की बात कर रहे हैं उनकी रैंकिंग के हिसाब से ये थ्री पॉइंट फोर टू है। और सबसे टॉप पे रहा है कर्नाटका। ये पॉइंट्स आपको बिल्कुल ध्यान में रहना चाहिए, ठीक है। और अभी भी अगर देखा जाए इसके हिसाब से तो बहुत सारे केसेस जो है जो है अंडर ट्रायल में चल रहे हैं, ठीक है। वहीं अगर उत्तर प्रदेश में देखा जाए तो काफी सबसे कम रैंकिंग मिला है, 18 नंबर पे उत्तर प्रदेश का रैंकिंग है। तो ये सब आपको जानना जरूरी है। और यहाँ पे क्राइम रेट भी काफी हाई है उत्तर प्रदेश, बिहार वगैरह जो है, ठीक है, याद रखना यहाँ पे। तो ये कैसे, अब यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन ये उठा है कि आखिर में India justice Report जो है किस कैसे निकाला जाता है, कैसे किन किन चीजों को ध्यान में देख करके। तो जो टाटा ट्रस्ट है उसके द्वारा जारी किया गया, तो क्या क्या चीजें टाटा ट्रस्ट देखी है, तो सबसे पहले तो social centre for social justice को इन्होंने देखा है, कॉमन जो कॉजेज है उनको देखा है, और ह्यूमन राइट्स की activity, Commonwealth human right initiative को देखा है। फिर उसके बाद जो है लीगल पॉलिसी क्या क्या लेके आई गई हैं उन जगहों पे, ठीक है, ये सारी चीज़ें देख करके जो है ये जो है रिपोर्ट जारी किया गया है, ठीक है। और यहाँ पे ये है कि कितना जल्दी से जो है पीड़ित पक्ष को जो है न्याय मिल जा रहा है, ठीक है, ये भी चीज़ें यहाँ पे देखी गई हैं। न्याय तक पहुँचने के लिए जो उसकी क्षमता है उसके हिसाब से रैंकिंग निर्धारित की गई है। अगर हम बात करें कि क्षमता का आकलन किसी भी स्टेट का कैसे किया गया है इसे टाटा ट्रस्ट के द्वारा, तो चार चीज़ों पे जो है इसको देख करके जो है किया गया है। सबसे पहला जो है पुलिस को, पुलिस व्यवस्था देखी गई है, जेल की क्या सिस्टम है, जेल मैनुअल वगैरह जिस तरह से है, क्या रोल है, कैसे उसमें चीज़ें हैं।
उसका judiciary की, न्यायपालिका की इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद जो है लीगल एड यानी कि कानूनी सहायता की बात है। तो चार चीज़ें फैक्ट यहाँ पे देखा गया है, तब जा करके जो है रिपोर्ट तैयार किया गया, यानी कि ये कह लो कि फोर्थ पिलर का स्टडीज करके जो है ये जो है जस्टिस का जो रैंकिंग है, जिसे बोलते हैं कि हम लोग India justice Report की रैंकिंग को तैयार किया गया है। कौन कौन से? पुलिस, जेल, न्यायपालिका और कानूनी सहायता। I hope ये चीज़ें समझ में आओगा। ये उन स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो अभी प्रिपरेशन कर रहे हैं और आने वाले जो इधर एग्जाम लगे हुए हैं एक दो महीने के अंदर, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है current affairs के पॉइंट ऑफ व्यू से। और यदि आप किसी भी judiciary की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उनके लिए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ऐसे ही हम जो है डिस्कस करेंगे जो काफ़ी इंपॉर्टेंट जो current affairs होंगे, ठीक है। यदि चैनल में नए व्यूज हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूलें कि ये वीडियोस कैसा लगा आपको, ठीक है। और उसके बाद अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much.